कि आपिफिशिल इंटेलिजेंस नाम तो आपने सुना होगा काफी सुर्खियों में बिचल रहा है आप तो आपको नीज में में देखने को मिलता होगा आपने देखा होगा आज तक पे जब सुद्विय जोद्री अपने ब्लाक इन वाइट शो शाम को चिनों वज़ चलाते ह वहां पर आपको एक स्तना नाम की लड़की दिखती है जो की बिल्कुल ओरिजिनल लड़की दिखती है लेकिन हाकिकित में वह एक रबोट है जो की नीज को रिप्रेजेंट करती है उस तरह के रबोट आपको अब हर जगार देखने को मिलेंगे आने वाले सामेरे आज हम जानेंगे आर्टिफिशल इंटेलिजेंस होता क्या है जब आप कोई कमांड करते हो मतलब कि जब आपको कोई गाना सर्च करना है आपको कोई गाना पसंद आता है आपको टाइप हले आप टाइप करते थे लेकिन कभी कबार ऐसा होता है कि आप टाइप करते कुछ और हो ल कि आपको फट से मिल जाएगा कि आप खुद से ही वह गाना गुन-गुना कर उसको बताते हो वो आपको पूरक़ बॉर डाटा आपके सामने ले कर देता है बच्चों को कोई ऐसे छोड़ना है को टाबिक डूड़ना है पीपीटी ढूलनी है को रिसरक्च ढूलनी है वो आप उसमें aux in और यहार जगा पर आपको हम्हेर करते हैं, हम अगरी करते हैं। खासकर आजकल Artificial Intelligence में एक और त्रक्क्या आपको यह देखने के मिलती है मालनों आपको इस फोन सर्च कर रहे हैं आपको एक नया फोन लेना है ब्लेंड़ फोन लेना आई फोन लेना है का आप कोई भी कपड़ा वहां पर सर्च करते हो तो आपको उस तरह के राक्मेंडेशन आपको बार बार मिलती जाएंगी वह एक आर्टिफिशल इंटेलिजेंस है लेकिन अगर दूसरी बात अगर देखी जाए इसके साइड़ फैक्ट क्या है बैजिस क्या है आने वाले समय में यह आपकी जाब खा सकता है कि अगर आप काम करने में धीरे पर जाते हो तो जो मिशीन उन्हें नहीं बनाई है वह तो थक्ती नहीं है जैसे आप इसके साना को देखा होगा है आज तक में वह कंटिन्यू बोलती जाती है और हर एक लैंग्विजम बोलती जाती है बीना किसी दिकत से क्योंकि वह तो ए गाड़ी वाला एक ड्राइवर है वो गाड़ी चलाता है उससे अपना घर का गुजाराज करता है लेकिन आने वाला समय में एक ऐसी टेक्नलोजी भी आजाएगी आज़िशिल इंटेलिजेंस में शहीर से अभी है भी कि जैसे आप फोन में गेम खेलते हो आप उसमें हैंड गाड़ी चलीगे आपको जिकार जिकार पहुंचाएगी लेकिन उससे जो जो प्राव्म सुसाइटी में देखने को मिलीगी उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हो मालो आपको कहीं दूर सीटी में जाना है ये किसी हस्टिल में जाना है अगर आप सट कि स्पीड में जा रहे हो लेकिन आपको ये में मालूम कि दूसरी साइड से कोई गाड़ी आ सकती है कहीं और से कुछ और आ सकता है कोई इनसान कोई जानवार सकता है जहां मुझे ब्रेक लगानी पड़ेगी और उस तरह की इमोशन उस तरह का कंट्रोल उसमें नहीं दिया है इसलिए बहुत बड़े बड़े बेर से ऐने वाले समय में आपको आप आलाइन आजगेशन बछूँं को पर्वाइट करवा रहेगों वहां पर भी आनलाइन गोर्ट आपको देहने मिलेंगे जिसे मिलेंगे strom को आपके बच्चों को पढ़ाई और लेगा को ने बड़े-बड़े महान बूरूज होते थे जिनके जो शिश्य थे भहती महान बनते थे और ग्यानी बनते थे लेकिन आज कल उस तरह के ग्यानी नहीं बन पा रहे हैं कि आप आनलाइन का जमाना चल गया आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का जमाना चल वाए जिसके चलते हम भू सब कर रहा है माननों अगर मैंने यह फोन अभी साइड पर रखा हुआ है तो हम आपस में कुछ डिसकस कर रहे हैं कि वह यह हमने वाशिंग मशीन लेनी या फ्रिज लेक्रिजेटर लेना है तो इसमें इस तरह के सैंसर्स है या इस तरह की सैटिन्स होती है कि आपको आपको इस देखुमेंडेशन आ जाती है कि यह फिज ढूनरे से आपको यह आपके सामने है और आप इसको ले सकते हो यह आजकल की आठीशिल इंडेलजेंस है जिससे आपको बचना है और आपको कैंसर बचना है आपको फोन को थोड़ा कम यूज करना है जितने ज़्यादा आप इसके पास जाते रहोगे यह उठनी आपको आपकी लाइफ को स्पाहिल करते हैगा कि यह एक ऐसा हत्यार है आने वाल समय में जितने भी युद्ध होंगे जितने भी वार्स होंगी वह आठीशिल इंडेलिजेंस से लड़ी जाएंगे कि आप इतनी सेना की ज़ूरत कहां प को देखने को मिलेगा इससे भी बचना है इसे कोशिश करनी है इस आर्टिविशल इंडेलिजेंस से थोड़ा बचा जाए इसको प्रापर तरीके से यूज के जाए नहीं तो यह आपकी जान के लिए भी हानिकार के और आपके बच्चते लिए